नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। चलिए शुरू करते हैं आज का इन शॉर्ट न्यूज़ जो है ये हम देखने वाले हैं इंटरनेशनल ओलंपिक डे के बारे में, ठीक है, 2022 का। इसका हम थीम देखने वाले हैं, हिस्ट्री और सिग्निफिकेंस देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये है सिंबल्स, ठीक है, जो थ्री रिंग है ये ऊपर के साइड में और दो रिंग नीचे के साइड में, ये है ओलंपिक का सिंबल। आपको इसको अच्छे से याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जो इंटरनेशनल ओलंपिक डे है ये हम मनाते हैं ट्वेंटी थर्ड जून को, ठीक है। तो आज का ही तारीख है ट्वेंटी थर्ड जून। तो 2022 को हम इंटरनेशनल ओलंपिक डे मना रहे हैं। क्यों मना रहे हैं? It's motivate it's motivate people to participate in a games and spread awareness of various sport related activity. तो इसका उद्देश्य यही है कि जो अलग-अलग गेम्स है ओलंपिक में जो गेम है वो भी, और उसके साथ साथ बाकी जो गेम है इसको प्रमोट करना, उसको स्पोर्ट रिलेटेड एक्टिविटी बढ़ाना, का अवेयरनेस लोगों में आ, आ, लाना, ये सब जो है इसका जो मोटिव है ये है इंटरनेशनल ओलंपिक डे का। तो the national Olympic committee NOC बोलते हैं, ठीक है, ठीक है, NOC National Olympic Committee created this event which mark a special moment in a history of Olympic movement, ठीक है। एनओसी जो है नेशनल ओलंपिक कमेटी जो है, इन्होंने क्या है जो एक इवेंट है कि नेशनल ओलंपिक डे का जो है ये स्पेशल मोमेंट है in history of Olympic movement, ठीक है। एक इतिहास में जो है ये एक दिन जो है एक स्पेशल डे है इंटरनेशनल ओलंपिक डे। चलिए चलते हैं आगे, क्यों इंपॉर्टेंट है इस डे का, ठीक है। आ, हाँ, तो जून 23 ये आपको मैंने बताया, ठीक है, जून 23 जो है ये इंटरनेशनल ओलंपिक डे मनाया जाता है, ठीक है। तो ये कब से चालू हुआ? स्विट्जरलैंड में मॉरिट्स मॉरिस में, ठीक है, फोर्टी सेकेंड जो आईओसी सेशन था इसमें डिसाइड किया गया कि हम इंटरनेशनल ओलंपिक डे मनाना चाहिए। क्योंकि किस लिए? क्योंकि मोटिवेट करना चाहिए, जो स्पोर्ट एक्टिविटीज़ है उसको बढ़ाना चाहिए, इसके लिए हम इंटरनेशनल ओलंपिक डे जो है ये सेलिब्रेट करना चाहिए। ऐसा प्रस्ताव जो है ये फोर्टी सेकेंड आईओसी जो है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का सेशन था, क्या सेंट मॉरिट्स में, ठीक है, स्विट्जरलैंड में है ये, ठीक है। तो इसमें ये डिसाइड हुआ कि जून 23 ये इंटरनेशनल ओलंपिक डे मनाया जाएगा। The day is based on the idea of Olympic movement. So the day based on the idea of Olympic movement and it celebrates the founding of the IOC at Sorbonne, Paris on June 23rd, 1894, ये तारीख इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कहाँ पे? अथेंस में, ठीक है। तो ये तो ये तो पेरिस है, सबॉन पेरिस ऑन जून 23 1894। इस तारीख को क्या हुआ, जो ओलंपिक आइडिया जो है, ओलंपिक का आइडिया, ठीक है, ये यहाँ पे, ठीक है, कहाँ पे? सबॉन पेरिस में, ठीक है, इंटर, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सामने इन्होंने तब सेलिब्रेट किया, ठीक है। कब? Twenty third June, June twenty third eighteen ninety four. और इसी डे को फिर इंटरनेशनल ओलंपिक डे कब? फोर्टी सेकेंड जो सेशन था सेंट मॉरिट्स में, ठीक है, मॉरिट्स में, तब इसको डिसाइड किया गया कि हम इंटरनेशनल ओलंपिक डे सेलिब्रेट करेंगे, ठीक है। 1947 में, ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट था, ये था 1947 में, ठीक है, मॉरिट्स में, ठीक है, तब से हम सेलिब्रेट कर रहे हैं इंटरनेशनल ओलंपिक डे। लेकिन ये तारीख जो है ये इंपॉर्टेंट कब से? 1894 से, जब से ये ओलंपिक हमारा शुरू हुआ। तो ये कुछ चेहरे आपके सामने हैं, आपको पता ही होगा इनका नाम, जैसे कि इनका नाम है गोल्ड मेडलिस्ट, ठीक है, नीरज चोपड़ा। तो बाकी के नाम आप बता सकते हैं, मैरी कॉम है, और बाकी के नाम आप इसमें कमेंट सेक्शन में टाइप करें, और इन्होंने कौन सा मेडल जो टोक्यो ओलंपिक था 2020 का, कौन सा मेडल इन्होंने जीता, ये आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं आगे और कुछ जानकारी देखते हैं इंटरनेशनल ओलंपिक डे के बारे में। द एंशिएंट ओलंपिक हिस्ट्री देखेंगे इसमें, ठीक है। Ancient Olympic games had a religious significance. ये जो ओलंपिक गेम है इसको सबसे पहले जो ग्रीस में है, ग्रीस में जो है इसको एक आ, क्या रिलीजियस सिग्निफिकेंस था, एक धार्मिक सिग्निफिकेंस था, एक धार्मिक आ, मतलब आ, एक क्या कहेंगे इसको आप, रिचुअल्स कहेंगे या फिर आ, एक धार्मिक इवेंट, ठीक है, एक रिलीजियस सिग्निफिकेंस था इसका एंशिएंट, एक एंशिएंट गेम भी आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये ग्रीस से इसका ओरिजिन है, ओलंपिक गेम का ओरिजिन ग्रीस से ही है, ठीक है। 1894 आप अच्छे से इसको याद रखेंगे, ठीक है। और 23 जून ओलंपिक डे आपको पता ही रहना चाहिए, ठीक है। In 1894 the French historian Pierre de, हाँ क्या क्या कहेंगे इसको, पीरे दे कॉबरेटिन, कॉबरेटिन, ऐसा आप इसका प्रोनाउंसिएशन समझ लो, ठीक है। तो rallied for revival of the ancient Olympic game. तो इनको लगा कि भैया जो हमारा जो एंशिएंट ओलंपिक गेम्स है इसको एक नए तरीके से दुनिया के सामने लाया जाए और इसको हम जो है एक ओलंपिक गेम करके पूरे वर्ल्ड में इसको हम मना सकते हैं। तो इस तरीके से इसका ओरिजिन हुआ, मतलब उन्होंने ये प्रस्ताव रखा कि 1894 में कि ये हमारा जो एंशिएंट जो रिलीजियस जो स्पोर्ट गेम है ओलंपिक गेम्स, इसको हम एक नए तरीके से कर सकते हैं। तो ये 1894 में हुआ, तो यह वही से ओलंपिक गेम्स की शुरुआत हुई है। ठीक है, the International Olympic Olympic Committee celebrated the very first International Olympic Day on June twenty third nineteen forty seven. Yes, जैसे कि बताए फोर्टी सेकेंड जो सेशन था, कहाँ पे हुआ था ये सेशन? फोर्टी सेकेंड सेशन जो हुआ था, ये सेशन हुआ था सेंट मॉरिट्स में। तो वहाँ पे डिसाइड हुआ कि हम जो नाइनटीन फोर्टी सेवन से इंटरनेशनल ओलंपिक डे सेलिब्रेट करेंगे ऑल ओवर वर्ल्ड में। ठीक है, तो चलिए चलते आगे। सो द NOC, ये NOC क्या है? National Olympic Committee organise event cover 150 countries. कितना? डेढ़ सौ कंट्रीज में आ, जो है ये इंटरनेशनल ओलंपिक डे सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, वहाँ की national Olympic committees. This year the Olympic Day theme, अब थीम क्या है ये भी इंपॉर्टेंट है। थीम क्या है? The together for the peaceful world, together for a peaceful world. ठीक है, ये इसकी थीम है। तो एक हम कोर्स देख लेते हैं, ये ये जानकारी है, हिस्ट्री देखा हमने, सिग्निफिकेंस देखा क्योंकि अवेयरनेस बढ़ाना है गेम्स के बारे में, ओलंपिक गेम्स के बारे में। ठीक है, और हिस्ट्री भी हमने अच्छे से देख लिया है, इसका थीम भी देख लिया, together for the peaceful world. और एक कोट जो है बहुत ही अच्छा कोट दिया है मैरी कॉम, मैरी कॉम ने, ठीक है, never buy gold simply earn it. आप जो है गोल्ड को जो है आप बाय नहीं कर सकते, इसको आप अर्न कर सकते हैं, इसको आप कमा सकते हैं। तो यही बात की है मैरी कॉम ने। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, ऐसे ही और वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारी अपने दोस्तों तक भी हो अगर आप पहुंचाना चाहते हैं तो चैनल को शेयर भी करें इस वीडियो को। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।